हाई, वेल्कम बैक, चलिए मॉडियल 5 के असाइन्मेंट सॉलुशन का डिसकेशन कंटिन्यू करते हैं, तो नेक्स्ट आस्प में आपको एक API फोल्डर क्रियेट करना था, जिसके अंदर आपको दो पोस्ट समिट फाइल्स क्रियेट करनी थी, जैसा कि मैंने पिछली वीडिय इसलिए क्रियेट किया है, जिससे साइन अप और लॉगिन मोडाल वर्क करें, चलिए साइन अप अंडर्सकोर सब्मेट.php फाइल से स्टार्ट करते हैं, आपको कोड अल्रेडी प्रोवाइड़िट था, जिससे कि आप असाइन्मेंट को स्टार्ट कर सकें, लेट अस डिस सेम हैं, और दोनों के बीच में, जो माइन्यूट डिफरेंस है, उसे अभी डिसकस करना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके बाद हम पोस्ट सुपर ग्लोबल वरियेबल को यूज करके, यूजर इंफॉर्मिशन को फेच करेंगे, और उसे लोकल वरियेबल में स्टोर लेकिन आप नोटिस करिए कि हम पासवर्ड को डेटाबेस में स्टोर नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम उसे स्टोर कर देंगे, तो कोड पे जो भी काम कर रहा होगा, उसे ये पासवर्ड पता चल जाएगा, देरफोर एक डेवलपर के लिए यूजर का पासवर्ड नॉर रहा है या नहीं, फिर हम चेक करेंगे कि रिजल्ट में एक से ज्यादा रो है या नहीं, अगर रो काउंट जीरो है, तो इसका मतलब है कि यूजर रेजिस्टर नहीं है, और अगर रो काउंट जीरो नहीं है, इसका मतलब है कि यूजर वेबसाट पे रेजिस्टर है, इस क चेक करती है कि account successfully created है या नहीं. फिर home page के लिए anchor tag है. ये काफी simple code है. हम इसे already सीख चुके हैं. Next, we will discuss the login underscore submit dot php code. यहाँ पर हमें session start function चाहिए. फिर हमारे पास ये line है, जिसकी help से हम database से connection establish कर सकते हैं. Remaining code बिल्कुल वैसा ही है, जो हमने signup underscore submit dot php में discuss किया था. तो मैं remaining part को skip कर रहा हूँ. Please go through it. Next, we will move to the code of logout dot php. ये simple code था और file अलरड़ी आपको given थी as a starting point. यहाँ पर हम first line की help से session को identify करेंगे. और फिर next line of code को use करके, हम session को destroy कर सकते हैं. और फिर तीसरी line को use करके, हम user को home page पे फिर से direct कर सकते हैं. इस बार user logged out होगा. अब चलिए assignment के next part पे चलते हैं. यहाँ पर city search form में, आपको action और method को add करना था. Let us go through the code. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि, हमने method को as get add किया है, और action को as property underscore list dot php add किया है. Next part में, आपको सारे html को php files में change करना था. यह हम इस वीडियो में पहले ही discuss कर चुके हैं. चलिए property underscore list dot php पे चलते हैं, जहाँ पर हमने database से data fetch करना है. यहाँ पर हमारे पास session start function है, क्योंकि हम check करना चाते हैं कि user logged in है या नहीं. फिर हमारे पास database से connect करने के लिए यह line of code है. अब अगर user logged in है, तो dollar underscore session यूज़ करके, हमें उसकी user underscore id मिल जाएगी. Next, इस line of code को यूज़ करके, हम URL से city name को fetch करेंगे. फिर next line में हम check करेंगे कि जो city user ने enter की है, वो valid है या नहीं. हम entered name को cities टेबल से cross reference करके check करेंगे. इसके बाद similar things हैं, जैसे अगर user incorrect city name enter कर देता है, तो हम message print करेंगे, we do not have PG listed in this city. और अगर city present है, तो हम city underscore id को fetch करेंगे, और फिर city underscore id को use करके, हम उस particular city की properties को fetch करेंगे. इसके बाद, हम सारी properties को properties area में store करेंगे, फिर हमारे पास code का ये part है, जो उन properties को fetch करेंगा, जिनने user ने as interested mark किया है. फिर हम properties area को use करके, एक particular city की number of properties को fetch करेंगे, और इसके लिए हम for each loop को use करेंगे. अगर आपको याद हो तो, module 2 और 3 के assignment में, हमने इस property list page को hard code किया था, लेकिन अब हमने data code database में store कर दिया है, तो हम directly वहाँ से उसे particular property के लिए fetch करेंगे, और हम globe की help से particular property के लिए database से images को fetch कर सकते हैं. फिर star rating के लिए हमारे पास for loop है, please spend some time in understanding this code. अगर आपको ये code समझा गया, तो आप बाकी की PHP files के code और logic को भी समझ पाएंगे. With this, we have come to the end of another exciting video. Up next is a module.